हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम लोग देखेंगे logic gate at one shot. एक शॉट में लॉजिक गेट के पूरे कॉन्सेप्ट देखेंगे, कितने तरह के गेट्स होते हैं उसको देखेंगे। सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि लॉजिक गेट आपको सेमीकंडक्टर चैप्टर का एक पार्ट है और अगर neet और जेई पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो मिनिमम एक क्वेश्चन आपको यहाँ से एवरी ईयर पूछा जाता है। अगर न्यू एनसीईआरटी की बात करेंगे तो न्यू एनसीईआरटी में यह टॉपिक नहीं दिया हुआ है, लेकिन neet और IIT जेई के सिलेबस में यह टॉपिक इंक्लूड किया गया है। तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो हमें अगर अपन neet और जेई की तैयारी कर रहे हैं तो हमें यह टॉपिक जरूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि इससे जो क्वेश्चंस आते हैं बहुत ईजी इन नेचर होते हैं और आप चाहे तो 15-20 मिनट में यह चैप्टर या यह टॉपिक तैयार कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लॉजिक गेट से। तो लॉजिक गेट्स में सबसे पहले हम लोग डिफिनीशन पे जाएंगे कि what is logic gate, logic gate किसे कहते हैं। तो देखिए लॉजिक गेट जो होता है एक सर्किट होता है जिसमें एक पार्टिकुलर लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं। मैं उसको डिफिनीशन में लिख देता हूं कि logic gate is a electronic is a electronic circuit in which a particular logical operation is done. जो लॉजिक गेट्स होते हैं उसमें एक पार्टिकुलर लॉजिकल ऑपरेशन होता है और वह as electronic circuit use किया जाता है। तो देखा जाए सबसे पहले लॉजिक गेट के ऑपरेशंस को पढ़ने से पहले हमें एक बार सिग्नल को पढ़ना होगा। तो देखिए जो सिग्नल इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल होते हैं वो दो तरह के होते हैं। पहला जो होता है दैट इज एनालॉग सिग्नल। तो एनालॉग सिग्नल किसे कहते हैं और डिजिटल सिग्नल किसे कहते हैं? तो जो कंटिन्यूअस सिग्नल होते हैं, the continuous signals are known as analog signal. जो कंटिन्यूअस सिग्नल होते हैं उसे हम लोग एनालॉग सिग्नल कहते हैं। अगर डायग्राम वाइज देखिएगा, the continuous signal is known as analog signal. अगर डायग्राम वाइज देखिएगा तो यह आपका डायग्राम कुछ इस तरीके से सिग्नल का बनेगा। यह कंटिन्यूअस होते हैं, मतलब कहीं भी ये ब्रेक नहीं होते हैं। अगर मान लीजिए कि डिजिटल सिग्नल्स की बात करें, दूसरा टाइप का जो सिग्नल होता है that is digital signal. Digital सिग्नल। तो डिजिटल सिग्नल की बात करें तो यह डिस्क्रीट सिग्नल्स होते हैं। डिस्क्रीट इन द सेंस कभी अप रहेंगे कभी डाउन रहेंगे। अभी आपको the discrete signal is known as digital signal. यह कंटिन्यूअस नहीं होते हैं, यह डिस्क्रीट होते हैं। तो डिस्क्रीट कैसे होते हैं, अगर इसको हम लोग ग्राफ के रूप में देखें तो आप कुछ ऐसे देख सकते हैं कि जैसे सपोज करिए कि यहाँ से यहाँ तक यह सिग्नल प्लस वन था और फिर कुछ समय के बाद जस्ट माइनस वन हो गया, तो प्लस वन से डायरेक्ट वह माइनस वन हो गया। ऐसा नहीं कि प्लस वन से जीरो हुआ फिर माइनस वन हुआ, ऐसा नहीं होता है। डायरेक्ट प्लस वन से माइनस वन हो गया, या फिर माइनस वन से कुछ देर के बाद प्लस वन हो गया, फिर प्लस वन से कुछ देर के बाद माइनस वन हो गया। मतलब ये डिस्क्रीट इन नेचर है। डिस्क्रीट का मतलब होता है टूटा हुआ, लगातार नहीं है, टुकड़ों में ये सिग्नल है, तो इसको हम लोग बोलते हैं डिजिटल सिग्नल। तो चलिए एक बार जल्दी से क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि अभी तक हम लोग ने क्या-क्या देखा, क्योंकि इसके बाद आगे जब अपन पढ़ेंगे उसमें डायरेक्ट गेट्स रहेंगे और उसके ट्रूथ टेबल्स रहेंगे। तो लॉजिक गेट्स किसे कहते हैं? Logic gates are electronic circuit which perform a particular operation, operation, ठीक है, in which a particular operation is done. Signal आपको दो तरह के होते हैं, एक एनालॉग सिग्नल और दूसरा डिजिटल सिग्नल। चलिए अब अगला टॉपिक जो है डेट इज गेट्स। तो गेट्स को हम लोग बहुत तरह से डिफाइन कर सकते हैं। पहला जो टाइप है उसमें हम लोग लिख सकते हैं बेसिक गेट। तो देखिए तीन तरह के जो गेट्स होते हैं, डेट इज एंड गेट, दूसरा हो गया और गेट, तीसरा हो गया नॉट गेट। ये तीनों तरह के गेट जो होते हैं इसे हम लोग कहते हैं बेसिक गेट। बेसिक गेट ये इसलिए कहते हैं क्योंकि यही बेसिक गेट्स हैं, इसी को जोड़ जोड़ के अपन बाकी सारे गेट्स को अपन बनाते हैं। तो बेसिक गेट में अपन पहला gate that is AND gate से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका सिंबल बन ड्रॉ करते हैं अपन। इसका सिंबल कुछ इस तरीके से होता है जिसमें आपको दो इनपुट्स रहते हैं, एक इनपुट्स आपको ए हो गया, दूसरा इनपुट्स आपको बी हो गया और एक आपको आउटपुट होता है। आउटपुट जो होता है वो आपको दोनों इनपुट्स का प्रोडक्ट होता है। आप जानते हैं कि लॉजिक गेट्स जो है वो बाइनरी लैंग्वेज पे वर्क करता है, यानी इसका मतलब है कि यहाँ पे सिर्फ दो तरह के सिग्नल हो सकते हैं, या तो ऑन या ऑफ, या वन या जीरो, या तो फिर, अ, अप या डाउन। इस तरीके के सिर्फ दो सिग्नल्स अपन यूज कर सकते हैं क्योंकि लॉजिक गेट्स जो होते हैं ये आपको बाइनरी लैंग्वेज पे होता है, एक्ट करता है। तो अपन दो सिग्नल अगर देखते हैं, अपन जीरो और वन लेके देखते हैं तो दो पॉसिबल सिग्नल्स क्या-क्या हो सकते हैं। जीरो जीरो हो सकता है, जीरो वन हो सकता है, वन जीरो हो सकता है या वन वन हो सकता है। इसका अगर अपन आउटपुट देखेंगे तो आउटपुट एंड गेट में प्रोडक्ट होता है, यानी जीरो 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 इंटू जीरो आपको जीरो होगा, जीरो इंटू वन आपको जीरो होगा, वन इंटू जीरो आपको जीरो होगा और वन इंटू वन आपको वन होगा। यानी अगर इनपुट्स आपको जीरो जीरो है तो आउटपुट जीरो होगा, इनपुट जीरो वन है तो आउटपुट जीरो होगा, इनपुट जीरो वन है, वन जीरो है तो आउटपुट आपको जीरो होगा, इनपुट वन वन है तो आउटपुट आपको वन होगा अगर आप logic gate and logic gate use कर रहे हैं। जो सेकेंड टाइप का गेट्स होता है दैट इज और गेट। अगर अपन और गेट के सिंबल की बात करें तो और गेट का सिंबल आपको एंड गेट की तरह होता है, बस इसमें होता क्या है कि यह आपको स्ट्रेट लाइन होता है और यह आपको स्ट्रेट लाइन नहीं होता। इस टाइप का आप कर्व ड्रॉ कर सकते हैं। इसमें भी आपको दो इनपुट्स होते हैं that is A and B, और एक आपको आउटपुट होता है डेट इज वाई, और आउटपुट जो होता है ना वो आपको दो इनपुट्स का प्लस होता है, यानी A plus B is equal to Y. अब इसको अपन ट्रूथ टेबल से देखेंगे कि ट्रूथ टेबल से यह क्या हो सकता है। तो देखा जाए तो यहाँ पे आपको दो सिग्नल्स आपको ए और बी ये इनपुट्स हो गए और वाई आपको आउटपुट हो गया, और वाई जो है इन दोनों सिग्नल का सम है। लॉजिक गेट वाइज देखा जाए क्योंकि और सिग्नल जो होता है वो सम होता है, तो जीरो प्लस जीरो आपको जीरो होगा, जीरो प्लस वन आपको वन होगा, वन प्लस जीरो आपको वन होगा, और वन प्लस वन भी वन ही होता है बाइनरी लैंग्वेज में। तो इस तरीके से देखें तो यह आपके दो इनपुट्स के एक आपको आउटपुट जो मिला और गेट में वो आपको जीरो जीरो का जीरो, जीरो वन का वन, वन जीरो का वन, वन वन का वन, यह आपको हुआ और गेट। अगर तीसरे तरह का बेसिक गेट देखा जाए डेट इज नॉट गेट, तो नॉट गेट का जो सिंबल होता है वह कुछ इस तरीके का होता है जिसमें सिर्फ एक इनपुट होता है और एक आउटपुट होता है, और यह आपको नॉट गेट का सिंबल है। इसका अगर ट्रूथ टेबल देखा जाए तो इसका ट्रूथ टेबल कुछ इस तरीके से होता है। यह आपको सिग्नल हो गया ए और यह इसका आउटपुट हो गया, और आउटपुट जो होता है वह आपको इनपुट का बार, बार मतलब नॉट, इनपुट आपने ए दिया और आउटपुट आपको आया ए बार। तो जैसे जीरो है तो जीरो का अपोजिट डेट इज जीरो नहीं होना चाहिए, वन, वन है तो जीरो, यह आपको नॉट गेट होता है। तो यह तीनों गेट्स को हम लोग बोलते हैं बेसिक गेट्स, जो आपने देखा AND gate, OR gate and not gate. और इसका आपने ट्रूथ टेबल भी देखा कि कितने आसान तरीके से आप इन दो तीनों को देख सकते हैं। अच्छा, अगर इसका सर्किट वाइज देखा जाए तो अगर अपन एंड गेट का सर्किट्स ड्रॉ करते हैं तो एंड गेट की क्या सर्किट्स हो सकते हैं, तो एंड गेट का सर्किट्स कुछ आप इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। यह आपको बल्ब है, यह आपको स्विच एस वन है और ये स्विच एस टू है। अगर मान लीजिए कि जीरो को अपन ऑफ बोलें और वन को अपन ऑन बोले, तो अगर मान लीजिए कि यह, या ओपन और क्लोज में आपको बताने की कोशिश करता हूं कि जीरो को अपन ओपन बोलते हैं, जीरो को अगर अपन ओपन बोलते हैं और वन को अगर अपन क्लोज बोलते हैं, तो अगर वन क्लोज है मतलब एस वन क्लोज है और एस टू ओपन है, जैसे इसकी बात करें दोनों अगर ओपन है, जीरो मतलब ओपन, एस वन भी ओपन है, एस टू भी ओपन है, यहाँ पर एस वन एस टू करके देखता हूं मैं, एस वन और ये रहा एस टू, एस वन भी ओपन है, एस टू भी ओपन है, तो क्या बल्ब जलेगा? नहीं जलेगा, डेट इज जीरो। अगर एस वन ओपन है लेकिन एस टू अगर क्लोज है तो क्या बल्ब जलेगा? फिर भी नहीं जलेगा। क्यों? क्योंकि सर्किट आपका कंप्लीट नहीं हुआ। अगर एस वन क्लोज है और एस टू अगर ओपन है, एस वन क्लोज है, एस टू अगर ओपन है, तो क्या बल्ब जलेगा? नहीं, अभी भी नहीं जलेगा। इसका मतलब यह है कि आपको इसका आउटपुट जो होगा दैट इज जीरो। लेकिन अगर एस वन क्लोज है और एस टू भी क्लोज है तो क्या बल्ब जलेगा? हाँ, अब बल्ब जलेगा। इसका मतलब इसका आउटपुट जो होगा वन होगा। आप इस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिकली देख सकते हैं। अगर मान लीजिए और गेट का अगर अपन बनाते हैं सर्किट डायग्राम तो वह कैसा बनेगा? वह कुछ इस तरीके का होता है। तो अपन एस वन एस टू को देखते हैं। अगर उसी चीज को देखा जाए कि ओ आपका ओपन है, वन क्लोज है, अगर बल्ब ऑन हो जाता है तो उसको हम लोग वन लेंगे और बल्ब अगर ऑफ रहता है तो उसको हम लोग जीरो लेंगे। वन जो है ऑन, बल्ब अगर ऑन हो जाता है तो उसको हम लोग वन बोलेंगे और अगर बल्ब ऑफ रहता है तो उसको हम लोग बोलेंगे जीरो। अब इसको हम लोग इस वाले सर्किट से, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट से कंपेयर करेंगे कि क्या यह इलेक्ट्रॉनिक सर्किट और गेट के इक्विवेलेंट है या नहीं है। अगर मान लीजिए कि दोनों इनपुट्स आपका जीरो जीरो है, मतलब दोनों स्विच जो है वो आपको ओपन है, क्योंकि जीरो का मतलब ओपन होता है, दोनों स्विच आपको ओपन है, तो क्या करंट इस तरह डायरेक्शन में फ्लो होगा? क्या सर्किट कंप्लीट होगा? नहीं होगा। तो इस केस में जो बल्ब है वो आपका नहीं जलेगा, डेट इज बल्ब जो रहेगा ऑफ रहेगा, और बल्ब अगर ऑफ है यानी आउटपुट आपको जीरो हो गया। अगर मान लीजिए कि पहला सर्किट, पहला स्विच ओपन है और दूसरा स्विच जो है दैट इज क्लोज्ड है, दूसरा स्विच को अपन क्लोज कर देते हैं, दूसरे स्विच को मैंने क्लोज कर दिया, तो दूसरा स्विच अगर मैंने क्लोज कर दिया तो अब आपका सर्किट कंप्लीट हो गया। हाँ, सर्किट मेरा कंप्लीट हो गया, यानी अब बल्ब मेरा जलेगा, यानी आउटपुट जो है बल्ब ऑन हो गया, यानी आउटपुट जो है मुझे क्या मिलना चाहिए? वन मिलना चाहिए। अगर मान लीजिए कि नेक्स्ट में अगर सपोज करिए कि पहला स्विच को मैंने क्लोज कर दिया, पहला स्विच मैंने क्लोज कर दिया तो क्या सर्किट कंप्लीट हुआ? हाँ, सर्किट कंप्लीट हुआ, बल्ब जलेगा, यानी आउटपुट मेरा वन होगा। और अगर मान लीजिए कि दोनों स्विच को मैंने अगर क्लोज कर दिया तो भी आपका सर्किट कंप्लीट है, बल्ब जलेगा, यानी आउटपुट वन हो गया। यानी यह इलेक्ट्रॉनिक जो सर्किट है यह एंड गेट के बराबर है और यह इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो है वो और गेट के बराबर है। नेक्स्ट सर्किट में अपन, नेक्स्ट इलेक्ट्रॉनिक गेट्स में अपन मूव करते हैं, that is universal, universal gate. तो देखिए दो तरह के जो गेट्स होते हैं, दैट इज नैंड एंड दूसरा जो होता है दैट इज नॉर। इन दोनों को अपन यूनिवर्सल गेट्स बोलते हैं। यूनिवर्सल गेट्स क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके यूज से यूनिवर्सली मतलब पूरे, अ, वर्ल्ड में यूज किया जाता है सबसे ज्यादा नैंड और नॉर गेट, और इसके यूज से आप कोई भी गेट्स बना सकते हैं, चाहे वो आपका एंड गेट हो, चाहे वो आपका और गेट हो, चाहे आपका नॉट गेट हो। तो इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं यूनिवर्सल गेट्स। यूनिवर्सल गेट इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके यूज से आप कोई भी गेट्स बना सकते हैं, चाहे वो एंड गेट हो, चाहे और गेट हो, चाहे नॉट गेट हो। तो सबसे पहले हम लोग नैंड गेट से स्टार्ट करते हैं। तो नैंड गेट का मतलब क्या है? देखिए नैंड गेट का मतलब है एंड के पहले नॉट या एंड के बाद नॉट। तो नॉट एंड, आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, नॉट एंड मतलब आपका यह रहा एंड गेट और इस एंड गेट के साथ मैंने इसमें एक नॉट लगा दिया, तो यह हो गया मेरा नैंड गेट। जैसा कि अपने को पता है कि एंड गेट में दो इनपुट्स होता है और एक आपको आउटपुट होता है, ये आउटपुट एक्स हो गया, लेकिन ये फाइनल आउटपुट नहीं है। फाइनल आउटपुट क्या होता है? वाई। अच्छा, एक्स क्या होगा? एक्स जो होगा वो ए इंटू बी होगा, क्योंकि एंड में आपको इंटू होता है, और जो वाई होगा वो होगा इस पे बार, दैट इज इसका नॉट। तो यह आपको नैंड गेट का सिंबल हो गया। अगर इसी को अपन शॉर्टकट में देखें तो आप इसको शॉर्टकट में बस इस तरीके से भी ड्रॉ कर सकते हैं कि आपको दो इनपुट्स हो गए, that is A and B, और यहाँ पर एक जीरो बैठा दीजिए, दैट इज नॉट के इक्विवेलेंट हो गया, और यहाँ पे आपको आउटपुट वाई आ गया, that is A into B का बार। इसका अगर अपन ट्रूथ टेबल बना के अगर अपन चेक करना चाहें तो आप इसका ट्रूथ टेबल कैसे बनाएँगे, इसको मैं आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश करता हूँ। यह देख सकते हैं कि ये आपको सिग्नल ए और बी हो गए। ये दोनों सिग्नल्स जो हुए ए और बी, इसमें क्या-क्या पॉसिबल सिग्नल्स हो सकते हैं? Zero zero, zero one, one zero and one one. तो यही चार पॉसिबल सिग्नल्स हमारे हो सकते हैं। अगर ए बार देखा जाए तो सबसे पहले ए बार के बदले हम लोग ये देखते हैं, ए नॉट बी देखते हैं। अगर ए नॉट बी देखेंगे तो एंड में क्या होता है, एंड में मल्टीप्लाई होता है, तो जीरो इंटू जीरो आपको जीरो होगा, जीरो इंटू वन जीरो होगा, और वन इंटू जीरो भी जीरो होगा, और वन इंटू वन वन होगा। और इस पर बार दैट इज ये हो गया आपको एक्स आउटपुट और ये final output Y that is A dot B का बार, मतलब इसका जस्ट उल्टा। तो जीरो है तो वन होगा, जीरो है तो वन होगा, जीरो है तो वन होगा, वन है तो जीरो होगा। यानी नैंड गेट में क्या होता है कि अगर आप जीरो जीरो सिग्नल दे रहे हैं तो आपको आउटपुट जो है वो वन मिलेगा। अगर आप सपोज करिए कि जीरो और वन सिग्नल दे रहे हैं तो भी आउटपुट वन मिलेगा। अगर आप सपोज करिए कि वन और जीरो सिग्नल दे रहे हैं तो भी आउटपुट आपको वन मिलेगा। और अगर आप सपोज करिए कि आप जीरो जीरो सिग्नल दे रहे हैं तो आपको आउटपुट जीरो मिलेगा। यह हो गई बातें आपको नैंड गेट की। इसी तरीके से सेम दूसरा गेट जो होता है वह होता है आपको नॉर गेट। नॉर गेट को आप क्या बोल सकते हैं, नॉट और। तो सबसे पहले हम लोग और बनाएंगे। यह रहा हमारा और गेट, जिसमें आपको दो इनपुट्स दिए गए हैं, एक आपको ए, दूसरा बी, और एक आपको आउटपुट दिया गया है डेट इज एक्स। पर हमको इस आउटपुट का भी नॉट लेना है, तो यहाँ पे हम लोगों ने एक नॉट सिंबल लगा दिया और फाइनली यहाँ पे मेरा आ गया वाई। अगर परफॉर्मेंस पर ऑपरेशन वाइज देखें तो एक्स जो होगा वो आपको होगा ए प्लस बी और वाई जो होगा वो होगा आपको ए प्लस बी पे बार। अगर इसका हम लोग ट्रूथ टेबल बनाते हैं तो इसका ट्रूथ टेबल आपको क्या बन सकता है, तो इसका ट्रूथ टेबल बन सकता है, यह रहा आपको इनपुट, ये हो गया आपको ए और यह हो गया आपको बी। क्या क्या पॉसिबल इनपुट्स हो सकते हैं, तो पॉसिबल इनपुट्स आपको zero one zero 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 one one zero और वन वन। अगर दो सिग्नल है तो यही आपको पॉसिबल इनपुट्स हो सकते हैं। अगर इसका देखा जाए एक्स, तो एक्स क्या है, that is A plus B, A और बी का एंड। तो ए और बी का एंड देखेंगे तो zero plus zero zero, and में सिर्फ हम लोग जोड़ते हैं तो zero plus zero zero, zero plus one one, one plus zero one, one plus one one, one plus one binary में वन ही होता है, तो अपन यहाँ पे वन ही लिखेंगे। अच्छा, इसका नॉट जो y है इस पे जो है उसका नॉट है, नॉट है मतलब जीरो है तो वन हो गया, वन है तो जीरो हो गया, वन है तो जीरो हो गया, वन है तो जीरो हो गया। इसी चीज को अगर हम चाहें तो जैसे ये इतना लंबा जो सिंबल हम लोग ने बनाया है उसको आप चाहें तो छोटा सा सिंबल से भी डिनोट कर सकते हैं, बस यहाँ पर आप जीरो लगा देंगे। तो ये जो जीरो लगाएंगे ना, ये नॉट की इक्विवेलेंट होता है, यानी यहाँ पे डायरेक्ट आपको वाई आ गया और ये जो दो इनपुट्स हैं that is A and B. तो आप देख सकते हैं कि जो यूनिवर्सल गेट है डेट इज नैंड और नॉट, ये दोनों यूनिवर्सल गेट्स को आप चाहें तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत आसानी से आपको दोनों गेट्स के बारे में समझा दिया गया है, डेट इज नैंड और नॉर। अब यहाँ पर बात यह रहता है कि नैंड और नॉर को यूनिवर्सल गेट्स क्यों बोलते हैं। तो मैंने आपको बताया कि नैंड और नॉर को यूनिवर्सल गेट इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके यूज से आप कोई भी गेट्स बना सकते हैं। तो कोई भी गेट्स बना सकते हैं। तो जैसे सपोज करिए कि मुझे नैंड गेट के यूज से नॉट गेट बनाना है, तो क्या मैं नॉट गेट बना सकता हूं? बिल्कुल बना सकते हैं। तो कैसे बनाएंगे वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ड्रॉ करूंगा, इसको थोड़ा मैं बड़ा कर लेता हूं। यहां पर मैं यूज करूंगा सिर्फ नैंड गेट और यहां पर मैं यूज करूंगा सिर्फ नॉर गेट। और यह क्वेश्चन पूछा हुआ है कि नैंड के यूज से नॉट गेट बना है। तो देखिए इसको थोड़ा सा आपको याद भी रखना होगा। जैसे सपोज करिए कि यह आपका नैंड गेट है, तो इस नैंड गेट में अगर अपन दोनों इनपुट्स को सेम कर देते हैं, दोनों इनपुट्स को क्या कर देते हैं, सेम, तो जो आपका आउटपुट मिलेगा ना वह आपको होगा नॉट के बराबर। Output will be equal to not, that will be equal to A bar. और यही चीज आपको नॉर गेट के साथ भी होता है कि अगर मान लीजिए कि नॉर गेट को अगर दोनों का इनपुट्स अगर आपने सेम कर दिया तो जो आपको आउटपुट मिलता है वह आउटपुट जो होता है वह नॉट गेट के बराबर होता है। डेट इज इनपुट अगर आपने ए दिया है तो आउटपुट आपको ए बार मिलेगा। आप इसको चाहें तो ट्रूथ टेबल से भी देख सकते हैं। सबसे पहले मैं तीनों जो केसेस है उसको लिखवा देता हूं ताकि आपको याद रखने में सुविधा हो, और उसके बाद इन तीनों पे मैं ट्रूथ टेबल बना दूंगा तो आपको और इजी हो जाएगा। अब इसका ट्रूथ टेबल देखते हैं। तो जैसे सपोज करिए कि यह रहा आपका ट्रूथ टेबल, ठीक है। यहाँ पर सिग्नल जो है ए है और दूसरा सिग्नल भी ए है। तो क्या-क्या पॉसिबल सिग्नल हो सकते हैं? अगर ए जीरो है तो दोनों में जीरो होगा और ए वन है तो दोनों में वन होगा। अब इसका मुझे करना है नैंड, तो सबसे पहले मैं एंड करूंगा और उसका करूंगा मैं नॉट। तो सबसे पहले मैं एंड कर लेता हूं। तो इसका एंड करूंगा तो मुझे एंड क्या मिलेगा, तो मुझे एंड जीरो जीरो का zero, zero into zero zero, one into one one, और इसका मुझे करना है नॉट. तो इसका अगर मैं करता हूं नॉट तो क्या मिलेगा, जीरो का हो जाएगा वन और वन का हो जाएगा जीरो। यानी अगर मेरा सिग्नल जीरो है तो मुझे आउटपुट वन मिल रहा है, अगर सिग्नल मेरा वन है तो आउटपुट मुझे जीरो मिल रहा है। यानी देख सकते हैं कि यह नैंड गेट जो है वो नॉट गेट की तरह परफॉर्म कर रहा है। उसी तरीके से ये नॉर गेट का भी देखें, अगर हम यहाँ पे इसका ट्रूथ टेबल बनाते हैं तो ट्रूथ टेबल कैसे बनेगा, बहुत आसान है।
आपको, आपने एक ही सिग्नल दिया है, लेकिन यही सिग्नल आपने दो बार दिया है, तो वो सिग्नल क्या हो सकता है, या तो आप जीरो देंगे तो दोनों जगह जीरो होगा, या तो वन देंगे तो दोनों जगह वन होगा। और इसका आउटपुट अगर देखेंगे तो एक आपको आउटपुट क्या होगा, और का नॉट, पहले अपन और निकालेंगे और उसका अपन नॉट निकालेंगे, डेट इज बार। यही आपका फाइनल आउटपुट है। तो जीरो जीरो का जीरो होता है एडिशन, और वन वन का वन होता है, क्योंकि नॉट में हम लोग जोड़ते हैं सिग्नल को। और यहाँ पर उसका नॉट लेना है, डेट इज वन हो गया, जीरो का नॉट वन हो गया और वन का नॉट जीरो हो गया। अब हम लोग इनिशियल इनपुट से देखते हैं, तो शुरुआत में हम लोग ने जीरो इनपुट जो दिया था तो हमको रिजल्ट मिला था वन, और अगर वन दिए थे तो फाइनल हमको मिला था जीरो। यह किसमें मिलता है, तो यह मिलता है हमें नॉट गेट में। तो यह आपको हो गया NAND and NOR gate as a NOT gate. तो अगर कोई बोलेगा कि by the use of one NAND gate make it, uh, NOT gate, तो आप इस तरीके से सिग्न, इस तरीके से उस गेट को, uh, जोड़ सकते हैं। और अगर कोई बोलेगा कि by the use of NOR gate make NOT gate, तो आप इस तरीके से नॉर गेट को जोड़ सके नॉट गेट बना सकते हैं। अब नेक्स्ट देखा जाए तो दैट इज, uh, नैंड से आपको नेक्स्ट गेट जो अपन बना सकते हैं वह नैंड से अपन बना सकते हैं और गेट। तो जैसे सपोज करिए कि यहाँ पर अपन यह रहा आपका नैंड गेट और ये एक और नैंड गेट, और इन दोनों के आउटपुट्स को हम लोगों ने फिर दूसरे नैंड गेट में एज ए इनपुट दे दिया और यह आपको फाइनल आउटपुट मिला। इसमें हो क्या रहा है कि जो दोनों सिग्नल्स है वो आपको सेम है। यहाँ पर जैसे आपने पहले देखा, यहाँ पर दोनों सिग्नल ए था और यहाँ पर दोनों सिग्नल आपको हो गया बी। तो यह जो गेट बना है, यह गेट आपको बना है और गेट, ठीक है। तो अगर कोई बोले कि by the use of NAND gate make OR gate, तो आप क्या करेंगे कि तीन नैंड गेट लेंगे और उसको इस तरीके से इसको जोड़ देंगे तो वह आपको और गेट की तरह परफॉर्म करेगा। और आप चाहें तो इसको ट्रूथ टेबल करके भी देख सकते हैं। उसी तरीके से कोई बोलता है कि by the use of NOR gate make the, uh, OR gate है तो मेक दी एंड गेट। तो एंड गेट आप कैसे बना सकते हैं, तो एंड गेट आप बना सकते हैं बिल्कुल सेम तरीके से आप ऐड कर दीजिए। इस तरीके से अगर हमने नॉर गेट को अगर ऐड कर दिया तो यह परफॉर्म करेगा एंड गेट की तरह। आप चाहे तो इसको, अ, ट्रूथ टेबल से भी चेक कर सकते हैं। तो ट्रूथ टेबल से अगर अपन चेक करते हैं तो कैसे अपन चेक कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे बना रहा हूँ आपको ट्रूथ टेबल, ये रहा आपको ट्रूथ टेबल, ठीक है। अब ये आप इसको आप मान सकते हैं ए, है ना, नहीं ए नहीं मानिए, इसको एक्स मानिए और इसको जेड मानिए और ये फाइनल रहा वाई। अगर अपन देखते हैं सिग्नल्स, तो सिग्नल्स हमारे क्या हो सकते हैं, ए और बी। ए सिग्नल्स क्या हो सकता है, जीरो जीरो, है ना। बी सिग्नल्स क्या हो सकता है, zero zero, zero one, one zero and one one. ये आपको पॉसिबल सिग्नल्स हो सकते हैं ए और बी में। अगर ए ही एज अ दो सिग्नल दें और उसका अगर अपन करते हैं नैंड, मतलब क्या कर रहे हैं अपन, ए डॉट ए पहले करेंगे, उसके बाद ए डॉट ए का कर देंगे अपन बार, डेट इज ये हो गया आपको ए का नैंड, ठीक है। और यह आपको कहाँ मिल रहा है, एक्स में, तो डेट वन इज एक्स। इसी तरीके से बी लेते हैं तो पहले बी डॉट बी लेते हैं और उसके बाद हम क्या करते हैं, बी डॉट बी का बार कर देते हैं। यह हमें कहाँ मिल रहा है, यह हमें मिल रहा है जेड में, तो यह हो गया आपको बी का नैंड, बी का क्या हो गया, नैंड हो गया, ठीक है। और उसके बाद फाइनल आउटपुट जो होगा डेट इज वाई, यह जो होगा वह आपको एक्स इंटू वाई का, एक्स इंटू वाई बोल रहा हूँ, जेड, एक्स इंटू जेड का नॉट, मतलब ये हो गया आपको एक्स और ये हो गया जेड, इसका एंड का नॉट. तो चलिए अपन शुरू से ए और बी से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ए इंटू ए करेंगे, डेट इज जीरो इंटू जीरो, आपको जीरो होगा, जीरो इंटू जीरो जीरो होगा, वन इंटू वन वन होगा और वन इंटू वन वन होगा। वही बी इसका बार लेंगे यानी इसका नॉट लेंगे, तो यह हो गया जीरो का वन, जीरो का वन, वन का जीरो, वन का जीरो। उसी तरीके से बी इंटू बी करते हैं तो zero into zero zero, one into one one, zero into zero zero, one into one one. और इसका अगर अपन बार लेते हैं, डेट इज नॉट लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, तो जीरो का वन हो जाएगा, वन का जीरो हो जाएगा, जीरो का वन हो जाएगा और वन का जीरो हो जाएगा। अब इन दोनों सिग्नल का, that is this one and this one, मैं आपको अलग कलर से दिखा दे रहा हूँ, इसको मिटाकर, इन दोनों सिग्नल का, इसका और इसका मुझे लेना है नैंड, क्योंकि यही दोनों एज अ इनपुट जा रहे हैं यहाँ पर, तो इसका मुझे लेना है नैंड। तो सबसे पहले अपन उसका एंड करेंगे और उसको उल्टा कर देंगे, तो एंड करते हैं तो वन वन का अगर एंड करेंगे तो वन होता है और वन का उल्टा करेंगे तो डेट इज जीरो, क्योंकि नॉट लगाना है तो नैंड होगा। पहले एंड करेंगे तो वन वन का अपन एंड कर दिए, वन आ गया और उस पर नॉट लगा देंगे तो जीरो हो जाएगा। वन जीरो का एंड करेंगे तो वन जीरो एंड मतलब होता है गुना मल्टीप्लाई, तो वन इंटू जीरो जीरो होगा और जीरो का जब नॉट करेंगे तो ये हो जाएगा वन। उसी तरीके से जीरो वन का अगर अपन नॉट, अ, एंड करेंगे तो जीरो इंटू वन आपको फिर से जीरो होगा और उसका नॉट करेंगे तो वन हो जाएगा, और जीरो इंटू जीरो का जब करेंगे तो भी जीरो होगा और उसका नॉट करेंगे तो वो वन हो जाएगा। यानी आप देख सकते हैं अगर सिग्नल मेरा जीरो इंटू जीरो है तो मुझे आउटपुट मिल रहा है जीरो, अगर सिग्नल मेरा जीरो इंटू वन है तो आउटपुट मुझे वन मिल रहा है, अगर वन इंटू जीरो है तो मुझे आउटपुट वन मिल रहा है, और अगर वन इंटू वन है तो मुझे आउटपुट वन मिल रहा है। यानी यह जो मुझे आउटपुट मिल रहा है यह कौन सा ऑपरेशन को सिंबल कर रहा है या डिनोट कर रहा है, यह ऑपरेशन को सिंबल कर रहा है दैट इज और गेट को। क्यों? क्योंकि जीरो प्लस जीरो जीरो होता है, जीरो प्लस वन वन होता है, वन प्लस जीरो वन होता है, वन प्लस वन वन होता है। यानी तीन नैंड गेट का अगर आप इस तरीके से कॉम्बिनेशन करते हैं तो आप बना सकते हैं और गेट। यह हम लोग ने देखा तीन नैंड का यूज करके और गेट। अगर मान लीजिए कि तीन नॉर का यूज करेंगे तो क्या गेट मिलेगा, तो तीन नॉर का अगर अपन यूज करेंगे तो एंड गेट मिलेगा। अब इसके लिए फिर आपको बनाना पड़ेगा ट्रूथ टेबल, क्योंकि ट्रूथ टेबल से ही ये चीजें समझ में आती हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं सिग्नल्स ले लेता हूँ, एक ए हो गया, दूसरा बी हो गया, ठीक है। इसको मैं ले लेता हूँ एक्स, इसको मैं ले लेता हूँ जेड और इसको मैं ले लेता हूँ वाई। तो यहाँ पर सबसे पहले ए प्लस ए करूंगा, क्योंकि ए और ए का और हो रहा है, है ना, नॉर है ये, तो सबसे पहले और होगा दैट इज जोड़, और उसका नॉट, तो उसका नॉट जो होगा that is A plus A का बार, यह मेरा हो गया एक्स, ठीक है। उसी तरीके से मैं क्या करूंगा, यह बी सिग्नल जो है, यह बी सिग्नल का और हो रहा है, तो सबसे पहले हम लोग बी सिग्नल का और करेंगे और उसका ले लेंगे बार, तो बी सिग्नल का बार दैट इज नॉर, तो वह होगा दैट इज जेड. और उसके बाद इन दोनों का हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों का अपन करेंगे नॉट, इन दोनों का करेंगे नॉर, मतलब एक्स, तो यहां पर हो गया एक एक्स हो गया और दूसरा क्या हो गया जेड हो गया, उन दोनों का हुआ और, और उसका हो गया नॉर। यही मेरा सिग्नल है वाई। अब सबसे पहले हम लोग इनपुट्स लेना शुरू करते हैं। तो ए और बी दो सिग्नल्स हैं, तो क्या क्या इनपुट्स हो सकते हैं, जीरो जीरो हो सकता है, जीरो वन हो सकता है, वन जीरो हो सकता है, वन वन हो सकते हैं। यही पॉसिबल आपको इनपुट्स हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसका और कर देते हैं, जैसे zero plus zero, zero plus zero zero, zero plus zero zero, one plus one one, one plus one one, क्योंकि सेम सिग्नल का आपको और करना है। इसका देखेंगे तो जीरो प्लस जीरो फिर zero, zero plus one plus one one, zero plus zero फिर जीरो, वन प्लस वन वन, तो यह आपको वन प्लस वन हो गया, यह बी प्लस मतलब ए प्लस ए हो गया और ये बी प्लस बी हो गया। इसका लेना है आपको नॉट, तो जीरो का नॉट वन, जीरो का नॉट वन, वन का नॉट जीरो, वन का नॉट जीरो. इसका भी लेना है आपको नॉट, तो जीरो का नॉट वन, वन का नॉट जीरो, जीरो का नॉट वन, वन का नॉट जीरो. और ये दोनों सिग्नल्स जो हैं आपके, इस दोनों सिग्नल्स का आपको लेना है नॉर, मतलब एक्स एंड जेड का आपको लेना है नॉर। तो सबसे पहले अपन और लेते हैं, तो और अगर लेंगे तो और में होता है ऐड, तो ऐड अगर करते हैं तो वन प्लस वन आपको पता है ऐड होके वन होता है, वन प्लस जीरो भी वन होता है, जीरो प्लस वन भी आपको वन होता है और जीरो प्लस जीरो आपको जीरो होता है। और इसका ले लेना है नॉट, तो जीरो का वन का नॉट जीरो, वन का नॉट जीरो, वन का नॉट जीरो और जीरो का नॉट वन. यानी अगर देखा जाए तो आपको क्या सिग्नल्स थे, शुरू में अगर आपने जीरो जीरो दिया तो आपको आउटपुट मिला जीरो, अगर आपने जीरो वन दिया तो भी आपको आउटपुट मिला जीरो, अगर आपने वन जीरो दिया तो भी आपको आउटपुट मिला जीरो, लेकिन अगर आपने वन वन दिया तो आपको आउटपुट मिला वन। इसका मतलब यह है कि यह नॉर गेट किस गेट की तरह परफॉर्म कर रहा है, तो यह तीनों नॉर गेट का जो कॉम्बिनेशन है वह आपको एंड गेट की तरह परफॉर्म कर रहा है, क्योंकि ये जो है आपको जो आउटपुट्स मिल रहा है वो और गेट के इक्विवेलेंट मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं कितना आसान तरीके से तीन गेट्स का यूज करके, तीन गेट्स का कॉम्बिनेशन करके आप एंड गेट बना सकते हैं, तीन नॉर का कॉम्बिनेशन से और तीन नॉर के कॉम्बिन तीन नैंड के कॉम्बिनेशन से आप और गेट बना सकते हैं। चलिए अब अगला जो है वो यह है कि तीन नैंड के यूज से, थ्री नैंड के यूज से आपने अभी ऊपर में जो बनाया था वह आपने बनाया था और गेट। अब तीन आपको नैंड के यूज से आपको जो बनाना है वह बनाना है एंड गेट। तो तीन नैंड के यूज से आप एंड गेट कैसे बनाएंगे? देखिए इसके पहले हम लोग क्या किए थे कि जैसे तीन नैंड गेट लिए थे, सबसे पहले इनिशियली तो दो ही नैंड गेट लिए थे और हर एक में अपन एक ही इनपुट्स डाल रहे थे, एक ही इनपुट्स को दो करके डाल रहे थे। पर यहाँ पर आपको एक इनपुट्स नहीं डालना है, यहाँ पे आपको करना क्या है कि एक आपको सेम इनपुट्स रहेगा और दूसरा जो होगा वह आपको बी का नॉट रहेगा। तो बी का अगर आप नॉट डालेंगे और उसके बाद जो आपको आउटपुट्स मिलेगा वही चीज आपको यहाँ पे करना है। एक जगह एक नैंड में आपको ए सिग्नल भेजना है और एक नैंड में आपको ए का नॉट डालना है और यहाँ से जो आउटपुट आएगा उस आउटपुट का आपको फिर से ले लेना है नैंड, यानी यह जो परफॉर्म करेगा वह एंड गेट की तरह परफॉर्म करेगा। उसी तरीके से अगर आप चाहें तो नॉर में भी कर सकते हैं कि तीन नॉर का यूज करके आपको बनाना है और गेट। कैसे करेंगे? तो बिल्कुल सेम तरीके से ये रहा मेरा और गेट एक और यह रहा मेरा दूसरा और गेट। इसमें एक में मैं सिग्नल ए भेजा और दूसरे में ए का मैंने नॉट भेजा। फिर पहले वाले में मैंने बी का नॉट भेजा और दूसरे वाले में मैंने बी सिग्नल भेजा। ये बी को इससे जोड़ दीजिए, तब जाके बी का नॉट यहाँ पे गया, तो यहाँ पे ए गया और बी नॉट गया, यहाँ पे ए नॉट गया और बी गया, और इससे जो आपको आउटपुट मिला उन दोनों आउटपुट्स का आपने कर दिया फिर से नॉर। अब यह जो आपको y मिलेगा वह मिलेगा आपको a प्लस बी, और यहाँ पर जो y मिलेगा वह मिलेगा आपको a इंटू बी। तो अपन देख सकते हैं कि अगर स्टार्टिंग से देखा जाए तो हमने क्या किया, नैंड को अगर इस तरीके से कनेक्ट किए तो नॉट बन गया, नॉर को इस तरीके से कनेक्ट किए तो नॉट बन गया, नॉर को इस तरीके से कनेक्ट किए तो नॉट बन गया। यानी दोनों को नैंड हो या नॉर हो अगर सेम तरीके से कनेक्ट कर रहे हैं, मतलब कहने का मतलब सेम सिग्नल, मतलब एक ही सिग्नल दे रहे हैं, तो वो नॉट गेट की तरह परफॉर्म कर रहा है। एक ही सिग्नल को दो पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट करके दे रहा है तो नॉट गेट की तरह परफॉर्म कर रहा है। अगर उसको इस तरीके से करे कि दोनों सिग्नल्स, एक में एक सिग्नल रहेगा दूसरे में दूसरा सिग्नल रहेगा, तो होता क्या है कि नैंड जो है वह एक्ट करता है एज और, और नॉर जो है वह एक्ट करता है एज अ एंड। यह थोड़ा याद रखने की चीज है कि नैंड जो है अगर इस तरीके से अपन कॉम्बाइन करते हैं तो वह एक्ट करता है और की तरह, और जो नॉर है वह एक्ट करता है एंड गेट की तरह। अगर आगे का देखें तो अगर तीन नैंड को इसके बदले अपन इस तरीके से कनेक्ट करें, कैसे करें, यहाँ पर ए ए को दो बार ए ए को डिस्ट्रीब्यूट करके एक ही में दो दिए हैं, यहाँ पर एक में ए दीजिए और दूसरे में बी नॉट दीजिए, उसी तरीके से पहले में बी दीजिए और दूसरे में बी दीजिए और फिर आपको ए नॉट दीजिए। तो इस तरीके से अगर आप कंबाइन करते हैं तो यह अगर जैसे यहाँ पे नैंड बना है, नैंड इस तरीके से कॉम्बिनेशन से और बना है, तो इस तरीके कॉम्बिनेशन से आपको एंड बनेगा। तो यह टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि तीन नैंड गेट के यूज से आप कैसे एंड गेट बना सकते हैं, या तीन नैंड गेट के यूज से कैसे और गेट बना सकते हैं, तीन नॉर गेट के यूज से कैसे और गेट बना सकते हैं, या तीन नॉर गेट के यूज से कैसे आप एंड गेट बना सकते हैं। नेक्स्ट जो गेट है दैट इज एक्सक्लूसिव गेट. तो अभी तक हम लोगों ने कौन कौन से गेट्स पढ़े, अभी तक हम लोगों ने बेसिक्स गेट पढ़े, तीन गेट्स को बेसिक गेट्स पर बोलते हैं, that is AND gate, OR gate and not gate. उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था universal gate, NAND and NOR को यूनिवर्सल गेट बोलते हैं। और नेक्स्ट जो गेट है that is exclusive gate, X XOR and X NOR, that is इसको बोलते हैं ज़ॉर, इसको बोलते हैं एक्स नॉर। इन दोनों गेट को हम लोग एक्सक्लूसिव गेट बोलते हैं। अब इसको एक्सक्लूसिव गेट जो बोलते हैं उनमें से पहला गेट जो है दैट इज ज़ॉर गेट, इसके बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग सिंबल देख लेते हैं। तो सिंबल बिल्कुल आपको सेम जैसा कि आपने देखा था एंड गेट का और गेट का वैसा ही होता है। जो होता क्या है कि उसमें जो ये जो कर्व है उसके साथ एक और कर्व आ जाता है। यहाँ पर आपको दो इनपुट्स हो गए ए एंड बी, और यहाँ पर आपको हो गया आउटपुट दैट इज वाई. अब ये जो वाई जो होता है यह होता है ए एंड बी बार का and plus A bar dot B, ये जो होता है इसे हम लोग ए प्लस ऐसे सर्कल बी करके भी डिनोट करते हैं। तो इसको मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पर ए है और बी बार का एंड है और ए नॉट और बी का एंड है और इन दोनों का और है। यह आपको जो गेट होता है यह होता है एक्सक्लूसिव और। इसका हम लोग ट्रूथ टेबल भी देखेंगे, लेकिन उसके पहले नेक्स्ट जो गेट है डेट इज एक्सक्लूसिव नॉर, इसको हम लोग देख लेते हैं। तो सिंबल वाइज आपको एक्सक्लूसिव और जो है वहां पर बस यहाँ पे नॉट लग जाता है। तो अगर अपन देखेंगे तो यह आपको और गेट है, उसके पहले एक कर्व लाइन बन गया और यह आपको वाई आउटपुट हो गया, यहाँ पर एक हमने नॉट इंट्रोड्यूस कर दिया और बाकी यह आपका सिंबल हो गया, यह सिग्नल हो गया ए एंड बी। अब इसका जो फाइनल आउटपुट होता है उसको आप कैसे दिखा सकते हैं, तो देखिए यहाँ पर जो बी नॉट बी पे बार है इसको उठा के आप आगे कर दीजिए तो आपको एक्सक्लूसिव नॉर हो गया, यानी A dot B plus A bar dot B bar. बस एक छोटा सा अंतर होता है, इसके कारण से इसको एक्सक्लूसिव नॉर बोलते हैं और उसको एक्सक्लूसिव और बोलते हैं। बाकी यहाँ पर जो लिखा जाता है वो ए प्लस, अ, गोल करके बी, इसी तरीके से लिखा जाता है। अच्छा, इसका ट्रूथ टेबल देखा जाए तो इन दोनों का अगर ट्रूथ टेबल देखें तो मैं इनके लेफ्ट हैंड साइड में इनका ट्रूथ टेबल भी बनाता हूँ। तो यह रहा आपको एक्सक्लूसिव और का ट्रूथ टेबल और यह रहा आपको एक्सक्लूसिव नॉर गेट का ट्रूथ टेबल। एक जगह पे बनाऊंगा तो कंपेयर करके पढ़ने में सुविधा रहेगा। यह आपको दो इनपुट्स हो गए, that is A and B, ठीक है, और यहाँ पर भी आपको दो इनपुट्स हो गए, that is A and B. उसके बाद आप ए का बार ले लेते हैं, बी का बार ले लेते हैं, डेट इज यहाँ पर ए का बार ले लेते हैं, नेक्स्ट यहाँ पर बी का बार ले लेते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर भी ए का बार ले लेता हूँ एंड बी का बार ले लेता हूँ। अब मुझे लेना है यहाँ पर ए एंड बी का बार, नेक्स्ट जो लेना है वो लेना है ए नॉट बी का बार, है ना, यहाँ पर बार नहीं होगा, यहाँ पर बार नहीं होगा, और इन दोनों का जो फाइनल आउटपुट होगा डेट इज वाई, ये होगा इन दोनों का और, that is A dot B bar plus A bar dot B. उसी तरीके से सेम नीचे में मैं ले लेता हूँ, यहाँ पर ए डॉट बी ले लेता हूँ। नेक्स्ट जो मैं लेता हूँ A bar and B bar का एंड ले लेता हूँ और फाइनल जो आउटपुट मुझे मिलेगा वह मिलेगा A dot B plus A bar dot B bar. अब यह मैंने ट्रूथ टेबल बना दिया। अब इसमें सिग्नल्स लिख के उसके परफॉर्म किस तरीके से ऑपरेट करेगा उसको बताएँगे। तो अगर दो सिग्नल्स है ए बी तो क्या क्या पॉसिबल सिग्नल्स हो सकते हैं? जीरो जीरो हो सकता है, जीरो वन हो सकता है, वन जीरो हो सकता है और वन वन हो सकता है। वही चीज यहाँ पर भी देखेंगे, zero zero, zero one, one zero and one one. अब इसको आगे देखेंगे तो अगर इसका नॉट लेते हैं, मैं ए का नॉट ले रहा हूँ, ये ए जो है उसका नॉट है, तो जीरो का नॉट वन, जीरो का नॉट वन, वन का नॉट जीरो, वन का नॉट जीरो. यह बी का नॉट है तो जीरो का यहाँ पर जीरो है तो जीरो का वन हो जाएगा, वन का जीरो हो जाएगा, जीरो का वन हो जाएगा, वन का जीरो हो जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ, ए और बी का एंड लेता हूँ। अगर इसको अपन ध्यान से देखेंगे, मैं दूसरे कलर में बताता हूँ, तो मैं ये गेट जो है डेट इज ए और यहाँ पर जो है बी नॉट, इन दोनों का मैं ले रहा हूँ एंड, डेट इज जीरो गुना आप बोल दीजिए, तो zero into one that is zero, zero into zero that is zero, one into one that is one और one into zero that is zero. उसी तरीके से यहां पर देखा जाए तो ए नॉट और बी का मैं फिर ले रहा हूं एंड, तो गुना that is zero into one zero, one into one one, zero into zero zero और वन इंटू जीरो जीरो। अब इन दोनों का मैं ले रहा हूं यहां पर ऐड, ये देख सकते हैं ऐड, ऐड मतलब और, तो ऐड करेंगे दोनों को जोड़ देंगे, जीरो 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 होता है, जीरो वन वन होता है, वन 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 जीरो वन होता है और जीरो जीरो भी आपका जीरो होता है। मतलब यहां पर आपको आ गया ऐड, ठीक है। अब यहां पर एक चीज जो आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपको सेम सिग्नल है डेट इज जीरो जीरो है या वन वन है तो हमेशा जीरो आ रहा है और अपोजिट सिग्नल में वन आ रहा है। तो इस चीज को मैं हाईलाइट करके लिखूंगा कि सेम सिग्नल, सेम सिग्नल है तो आपको हमेशा जो आ रहा है सेम सिग्नल पर कितना आ रहा है, जीरो, और अगर अपोजिट सिग्नल है, अपोजिट सिग्नल है तो आपको आ रहा है वन। अब इसी तरीके से परफॉर्मेंस अपन एक्स नॉर में भी करेंगे। तो एक्स नॉर में देखा जाए तो सबसे पहले ए का बार ले लेते हैं, तो जीरो का बार वन, जीरो का बार वन, वन का बार जीरो, वन का बार जीरो। बी का बार ले लेते हैं तो जीरो का बार वन, वन का बार जीरो, जीरो का बार वन, वन का बार जीरो। अब इनका क्या करते हैं अपन, एंड लेते हैं, यह इनका एंड ए और बी का, तो जीरो जीरो का एंड मतलब मल्टीप्लिकेशन, तो जीरो जीरो का जीरो, ज़ीरो वन का ज़ीरो, वन ज़ीरो का ज़ीरो एंड वन वन का वन। अब यहाँ पर जो है इन दोनों का अपन एंड लेते हैं, तो इन दोनों का अगर अपन एंड लेंगे तो वन वन का वन, वन ज़ीरो का ज़ीरो, ज़ीरो वन का ज़ीरो एंड ज़ीरो ज़ीरो का ज़ीरो। और इन दोनों का अब इसका और इसका, आप मैं दूसरे कलर से डिनोट करता हूँ, अब इसका और इसका मैं लेता हूँ और, और का मतलब हो गया, क्योंकि यहाँ पे और लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे सम लिखा है, और का मतलब होता है जोड़, तो zero, zero plus one that is one, zero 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 one zero one. अब यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर सेम सिग्नल है, डेट इज जीरो जीरो है या वन वन है तो वन आया। तो यहाँ पर आपने देखा कि सेम सिग्नल पे कितना आया, तो यहाँ पे सेम सिग्नल पर जीरो आया, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं सेम सिग्नल पर एम वन एंड अपोजिट जो सिग्नल है उस पे आपको आ गया जीरो। तो यहाँ पर आपने देखा कि एक्सक्लूसिव जो गेट्स हैं, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत आसान भाषा में आपने एक्सक्लूसिव गेट देख लिया और उसके जितने भी पॉइंट्स थे वो सारे पॉइंट्स मैंने आपको इसमें कवर कर दिए। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है, और ये आपका लास्ट टॉपिक है, और टोटल आपको सात तरह के गेट्स पढ़ने हैं जो मैंने आपको परफॉर्म गेट्स पढ़-, पढ़ने हैं, उसके सिंबल, उसके ट्रूथ टेबल। तो पहला आपको बेसिक गेट्स जिसमें एंड, और और नॉट होता है। दूसरा आपको जो है वो है यूनिवर्सल गेट जिसमें नैंड और नॉर होता है। और तीसरा जो है एक्सक्लूसिव गेट जिसमें जॉर एवं एक्स नॉर होता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट जो टॉपिक है that is De Morgan's theorem. हालाँकि अगर देखा जाए तो डी मॉर्गन्स थ्योरम मुझे पहले पढ़ाना चाहिए, लेकिन जो परफॉर्मेंस है उसमें आपको डी मॉर्गन्स थ्योरम का, अ, बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं आता है, तो इसीलिए मैं इसको बाद में ही बताता हूँ, आप बाद में भी सीख सकते हैं इसको। तो डी मॉर्गन्स थ्योरम के जो चार रूल्स हैं उसको अपन देख लेते हैं। तो रूल नंबर वन, अगर मान लीजिए कि ए प्लस बी लिखा हुआ और इस पे बार है, तो देखो आपको अंत करना क्या है, जो प्लस है तो उसको इंटू कर देना, ए इंटू बी, और उस पर आप बार लगा सकते हैं, ए बार डॉट बी बार। मतलब करना क्या है, इसी चीज को मैं डी मॉर्गन्स के दूसरे से समझाता हूँ। जैसे ए डॉट बी है और ये टोटल पे बार है, तो अगर आप इंडिविजुअल पे बार करना चाहते हैं तो यहाँ पे इंटू है ना, तो इसको आप प्लस कर दीजिए, ठीक है, बहुत आसान है। अगर उसी चीज को अगर अपन देखें थर्ड में कि जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर लिखा हुआ है ए बार प्लस बी बार, ठीक है, और इस पे फिर से बार, तो देखिए ऊपर वाला बार हटाना है तो प्लस को मुझे किसमें कन्वर्ट करना होगा, तो प्लस को मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा इनटू में, यानी आप इसको लिख सकते हैं ए बार into B bar. और ये तो पहले से था, लेकिन इसको हटाएँगे तो बार भी आएगा। जैसे यहाँ पे बार था तो बार आया, बार था तो बार आया, तो ये बार हटेगा तो एक बार और आपको यहाँ पे आ जाएगा, डेट इज ए बार ये बार। अब ए बार का बार, डेट इज ये होता है ए, और बी बार का बार मतलब बी का नॉट का नॉट तो बी ही होता है। दो बार नॉट पे आपको सेम सिग्नल रिपीट हो जाते हैं, तो ये नॉट हो गया। उसी तरीके से फोर नंबर को देखा जाए, जैसे फोर नंबर मैं इसको कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ए डॉट बी है, मैं A bar dot B bar कर रहा हूँ और उस पर ओवरऑल बार कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं डॉट जो है उसको हटा के मैं क्या करूँगा, प्लस करूँगा, ठीक है, क्योंकि ये ही सिग्नल है और यहाँ पे एक और बार है तो उसके बदले आपको यहाँ पे एक बार आ जाएगा। तो ए का बार का बार, ए का नॉट का नॉट ए नॉट होता है और बी के नॉट का नॉट बी नॉट होता है। तो ये चार जो रूल्स है that is De Morgan's theorem, इसको थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। तो लॉजिक गेट्स में यूज आते हैं और क्वेश्चंस में भी आपको पूछे जा सकते हैं। तो ये चारों को याद करने का मैंने एक बेसिक्स फॉर्मूला बता दिया, आप इसको देख सकते हैं।